कि मित्रों चे मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चे मातादी चरूर लिखे मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगे मित्रों वर्ष तो हज़्यार पचीस में कार्तिक पूर्णिमा कब है चार या पांच नवंबर जानिये सही तिन बतारीक पूजा का सुप महुरत पूजा भी थी और पूर्णिमा तित्थी कब सुरू होगी कब समाप्त होगी चानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेश्ट है कि अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे सेर करेंगे मित्रों हिंदु धार्म में कार्तिक पूर्णिमा का बिशिस महत्तो बतलाया गया है। यह पर्व हिंदी पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के सुक्ल पक्ष में पढ़ने वाली पूर्णिमा तिथी को कार्तिक पूर्णिमा कहा जाता है। धर्म ग्रंथों की माने तो कार्तिक पोडिमा के दिन संध्या की समय भगवान विश्डु का मत से अवतार हुआ था। इसलिए कार्तिक पोडिमा के दिन गंगा में इस्नान के दोरान, दीपदान, होमय अग्य और सभी तेवी देवताओं की पुजा उपासना करने का विशेश दिन होता है। ऐसी मानने ता है कि कार्तिक पोडिमा के दिन ही भगवान सिव जी ने त्रिपूरा सुर नामक राक्षस का बद भी किया था। इसलिए इसे त्रिपूरी पोडिमा के नाम से भी चाना जता है। ऐसी माननेता है कि कार्तिक पोडिमा के दिन ही माता तुलसी का बैकुंठ में आगमन हुआ था। इसलिए कार्तिक पोडिमा के दिन माता तुलसी की पूजा का खास महत्तो बतलाया गया है। मित्रों अब पूजा कारने की बीधी को भी चान लेते हैं। कार्तिक पोडिमा के दिन सुबह जल्दी उठकर नित्रक्रिया से निपटकर इस्तनान आधि कर ले। इसके बाद साफ वस्तुद कपड़ी पहन कर ब्रत का संकल्प ले। इसके बाद घर के मंदिर को अच्छी से साप सफाई करके एक लकड़ी की चयोंकी पर भगवान विश्रू की मुर्ती या फोटो इस्तापित करें। और उनके समक्ष धूप दीप रोली चंदन आधि से उनकी पूजा करें। इसके बाद भगवान विश्रू मता लच्मी के साथ सभी देवी देवताओं का गंगा जल से अभिसे करें। और चंद्रमा निकलने की बाद जल का अर्ग देनी की बाद पूजा समाप्त करें। ऐसी माननेता है कि कार्तिक पूडिमा के दिन किसी भी पवित नदी में इसनान करनी की बाद भगवान विश्रू के मत से अवतार रूप को तुलसी दल चढ़ाना सुभ माना जाता है। कहा जाता है कि कार्तिक पूडिमा के दिन जो भी यमुनाजी में इसनान करके राधा कृष्ण का पूजन करके नदियों में दीपदान करते हैं। उनको भगवान विश्रू सहीत सभी देवी देवताओं का आसिरबाद प्राप्त होता है। ऐसी माननिता है कि कार्तिक पूडिमा के दिन जो भी लोग नदियों में इसनान करके दीपदान करते हैं और किसी भी ज़रूरत मंद को जूते चपल और गर्म कपड़े की साथ-साथ चावल का दान करते हैं। उनके घर में धन की कभी भी कमी नहीं होगी। मित्रों अब पूजा करने का सुभ मोहूरत को भी चान लेते हैं। मित्रों अब आपको बता दे की वर्ष तो 2025 में कार्तिक पोडिमां 5 नवंबर दिन बुद्धवार को मनाई जाएगी। पोडिमां तिथी प्रारंभ होगी 4 नवंबर तो 2025 को रात्री 10 बचकर 36 मिनट पर। पोडिमां तिथी समाप्त होगी 5 नवंबर तो 2025 को साम 6 बचकर और 40 मिनट पर। चंद्र उदय होगा साम 5 बचकर 14 मिनट पर। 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 क् понадृ पर। पर।